Good morning friends, welcome to five minute series. इस पाँच मिनट में बीस कंसेप्ट डिस्कस करते हैं जिसमें आपके सारे स्टैटिक सब्जेक्ट और साथ में कुछ जो करंट में चल रहे हैं उसको ऐड करते हैं ताकि आपकी तैयारी पूरी कॉम्प्रिहेंसिवली हो जाए। पहले पॉलिटी बात करते हैं। पॉलिटी में आज zonal Council डिस्कस करते हैं। Zonal Council क्या है? स्टेचुटरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी नहीं है। इनको स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 के तहत इनको स्टेब्लिश किया गया था। इसने पांच जोन में डिवाइड किया था, northern, eastern, central, southern and western. और हर एक जोन की एक zonal Council होती है। काफ़ी फैक्टर इसमें कंसिडर किए जाते हैं कि जब zonal Council बनाते हैं पहले कि नेचुरल डिवीजन कैसा है, रिवर सिस्टम, कम्युनिकेशन के मीन्स, कल्चर, लिंग्विस्टिक और बाकी जो economic development, security and law and order. और उसके अलावा एक नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल क्रिएट की गई थी 1971, वेरी इंपॉर्टेंट, ये इसके साथ में नहीं अलग से क्रिएट की गई थी। और ये क्या है, these are the only advisory और रिकमेंडरी बॉडी। और किन चीज़ों पे जो कॉमन इंटरेस्ट होते हैं, इकोनॉमी से, सोशल से रिलेटेड है, सेंटर स्टेट में कोई डिस्प्यूट होगा, लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी से रिलेटेड कोई चीज़ है तो उसके ऊपर ये बात करते हैं। ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर की बात करते हैं। चेयरमैन कौन होता है? Union home minister common chairman होता है हर एक zonal Council का। वाइस चेयरमैन कौन होंगे? तो chief minister of the state, जो भी हर एक जोन में स्टेट होगा उसका चीफ मिनिस्टर और उसका वाइस चेयरमैन का रोल प्ले करता है और रोटेशन में होते हैं। और उसकी कितने दिन के लिए होता है? एक साल के लिए एट ए टाइम। और मेंबर चीफ मिनिस्टर प्लस दो other member nominated by the governor और यूनियन टेरिटरी के दो मेंबर इसमें होते हैं। क्या फंक्शन होते हैं? जो भी मैटर है कॉमन इंटरेस्ट के, इकोनॉमिक और सोशल प्लानिंग से रिलेटेड है, कोई matter border dispute, linguistic minority से रिलेटेड है, ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड है, और कोई भी मैटर ऑन the जो भी रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ the state से रिलेटेड कोई भी इशूज अराइज हो रहा है तो उसको zonal Council हैंडल करती है। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं हिस्ट्री में Kol uprising. कल हमने कौन सा किया था? संताल और खोंड किया था। ये कहाँ पे होता है? छोटा नागपुर रीजन में 1829 से 39 में हुआ था। और ये लोग क्या थे, अपने खुद के कल्चर और ट्रेडिशन को फॉलो करते थे, लेकिन बाकी मेन स्ट्रीम से डिफरेंट था। और ये काफ़ी हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में रहते थे, लेकिन फिर भी काफ़ी यूनाइटेड थे। 1831-32 में क्या हुआ, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो गई ब्रिटिशर्स और नए उनके कानून के हिसाब से। क्या क्या कारण रहे? सबसे बड़ा कारण तो था कि जो पॉलिटिकल एजेंट अपॉइंटमेंट किया था साउथ बिहार में, उसके कारण डिस्ट्रिक्ट को डिवाइड कर दिया गया 1819 में। और काफ़ी पीपल जो इस एरिया में बाहर से मूव करने लगे तो इनकी लैंड के ऊपर बहुत ज़्यादा खतरा हो गया, क्योंकि बाकी लोगों का लैंड पे कब्जा हो गया। जब ब्रिटिशर्स आए थे उस टाइम तक इनकी लैंड थी वो इनकी फैमिलीज़ के द्वारा डिवाइड थी, उसको बोलते थे पारहाज, मतलब कॉन्फ्रेंस के द्वारा डिवाइड होती थी होती थी। बट ब्रिटिशर्स ने अपने कानून इनके ऊपर थोपने शुरू कर दिए, तो इनके जो कल्चर्स थे उसको बहुत ज़्यादा खतरा हो गया और बाहर के लोगों ने एग्रीकल्चर और कॉमर्शियल एक्टिविटी यहाँ पे स्टार्ट कर दी। दूसरा क्या रीज़न था कि जो इनका मूवमेंट ऑफ प्रोडक्ट के ऊपर कोई टैक्स नहीं था, स्पेशली सॉल्ट के ऊपर, लेकिन बाद में इसके ऊपर टैक्स लगा दिया गया, जिसके कारण ये बहुत ज़्यादा अपसेट हुए, रिवोल्ट स्टार्ट कर दिया। कौन कौन लीडर थे? बुद्धा भगत, जोय भगत, जिंदारी मानकी, मंडारा महतो, ये इसके लीडरशिप थे। और इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या था कि ये अकेले नहीं लड़े, इनके साथ में बाकी ट्राइब जैसे होस, मुंडा, उरांव, ये भी इसके साथ में थे। ब्रिटिशर्स ने इसको बोला बैंडिट्री। बैंडिट्री क्या होता है? इन्होंने बोला कि ये तो अपने आप में एक मतलब वायलेंस क्रिएट करने वाला, रोबरी क्रिएट करने वाली सिचुएशन है, उसको बैंडिट्री बोला था। सिम-, सिंपल क्वेश्चन आता था कि बैंडिट्री कौन से अपराइजिंग से रिलेटेड है, तो Kol uprising से रिलेटेड है। इसमें काफ़ी ज़्यादा thousand of the man women children मारे गए, लेकिन इसने बाकी ट्राइबल मूवमेंट को बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया। आर्ट एंड कल्चर की बात करते हैं, मणिपुर डांस कल हमने कौन सा किया था? कल हमने कथक या कोई दूसरा डांस किया था। मणिपुर डांस कहाँ है? ये वैष्णविज्म से रिलेटेड है। कई बार डायरेक्ट आता है कि वैष्णविज्म या शैविज्म, तो वैष्णविज्म से रिलेटेड है और राधा कृष्ण की थीम के ऊपर बेस्ड है। ये ओरिजिनेट कहाँ थे? North eastern state of the Manipur में। थोड़ा हिस्ट्री की बात करते हैं, एंशिएंट टाइम से इसको, अ, आपका इवोल्यूशन देख सकते हो। लाई हरोबा इनका एक पहला फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है, उसी का मॉडिफाइड फॉर्म मणिपुर डांस है। और इसमें जो प्रिंसिपल परफॉर्मेंस है उनका रोल है कि merry making of the god, कि भगवान की शादी कर रहे हैं। इसमें माईबाज एंड माईबीज, जो प्रिस्ट और प्रिस्टेस का नाम होता है उनको माईबाज एंड माईबीज है। और जो मेनली मीती कम्युनिटी, मीती कम्युनिटी के बारे में और मणिपुर इसलिए हमने इंक्लूड किया क्योंकि बहुत ज़्यादा न्यूज़ है मणिपुर में लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के कारण। और इसको बोला जाता है फेस्टिविटी ऑफ द गॉड्स भी बोला जाता है। जब वैष्णविज्म फिफ्टीन सेंचुरी में आया उसके बाद में इसकी कंपोजिशन थोड़ी सी और चेंज होगी, और जो किंग भाग्यचंद्रा उसने इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट किया था। अब इसके सैलिएंट फीचर डिस्कस करते हैं। ये हमने बता दिया कि राधा कृष्ण की थीम के ऊपर डिस्कस है। और जो टेक्निकल मूवमेंट है वो संगीत शास्त्र के हिसाब से ही है, जिसमें तीन चीज़ें हैं, नृत्य, नृत्य और नाट्य। नृत्य क्या होता है? प्योर डांस। नृत्य इंटरप्रेटिव डांस और नाट्य जो थीम होती है अभिनय के हिसाब से उसको बोलते हैं। इसके दो डिवीजन, तांडव एंड लास्या। तांडव शिवा को और लास्या शिव पार्वती को दर्शाता है। और कौन कौन सी, अ, लैंग्वेज में सॉन्ग गाए जाते हैं? बंगाली में, संस्कृत में, ब्रिज और मणिपुर में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो चोलाम है वो तांडव फॉर्म है और जागो ये वो लास्य फॉर्म है। मणिपुर डांसर जो होते हैं वो एंकल बेल मतलब घुंघरू नहीं पहनते, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। जो डांस परफॉर्म किया जाता है मेनली, अ, बॉडी जेस्चर हैं, एक्सप्रेशन है, एक्रोबेटिक और काफ़ी रिग्रेस मूवमेंट होते हैं। और जो लॉर्ड कृष्णा ऊपर जो चंदा पहनते हैं ना उसका मोर का, वो यहाँ पे पोर्ट्रे किया जाता है। स्विंग ऑफ द मूवमेंट काफ़ी मतलब बैम्बू ट्री जो इनका लोकल कल्चर है उसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट इसमें यूज किया जाता है ड्रम, फ्लूट, पोंग और पेना। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं great Indian bustard, very important. 2020 में upsc ने क्वेश्चन पूछा था, डिस्कस करेंगे इसी में। ये क्या स्टेट बर्ड है राजस्थान का और ये critically, most critically endangered bird भी माना जाता है दुनिया का। और ये फ्लैगशिप ग्रासलैंड स्पीसीज है, क्योंकि ग्रासलैंड जितने प्रोटेक्ट होंगे मतलब great Indian bustard वहाँ पे है। और मेनली तो राजस्थान और गुजरात में, बट इसके महाराष्ट्र में, कर्नाटका में और आंध्र प्रदेश में भी पाया जाता है। थ्रेट क्या है? थ्रेट तो ये कोलिजन वाला है, इलेक्ट्रिसिटी की वायर जाती है उसके कारण इसका इलेक्ट्रोक्यूशन होता है, फिर हैबिटेट लॉस हो गया और बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर यहाँ पे वाइड स्प्रेड प्रैक्टिस किया जाने लगा, इसलिए इनका हैबिटेट कम हो गया। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करते हैं, आईयूसीएन में क्रिटिकली इंडेंजर्ड, ये बताया था ना कि मोस्ट क्रिटिकली इंडेंजर्ड बर्ड है दुनिया का। सीएमएस में अपेंडिक्स 1 में, डब्ल्यूपीएम में शेड्यूल 1 में, साइट्स में अपेंडिक्स 1 में। क्या क्या मेजर्स लिए हैं सरकार ने इसको प्रोटेक्ट करने के लिए? स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम चलाया, specially national bird bustard recovery programme है, कंजर्वेशन ब्रीडिंग है, project great Indian bustard by the Rajasthan government start किया गया।
ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेजर्ट नेशनल पार्क ये भी राजस्थान में है। कहाँ पे लोकेटेड है? जैसलमेर और बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में। और इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज डिक्लेयर किया गया था 1980 में और 1992 में नेशनल पार्क। इसके ऊपर upsc 2020 में क्वेश्चन आया था कि डेजर्ट नेशनल पार्क ये दो डिस्ट्रिक्ट में है, यहाँ पे कोई ट्राइब्स रहती है नहीं रहती, इस टाइप में क्वेश्चन आया था, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। ज्योग्राफी बात करते हैं कि अफगानिस्तान के बॉर्डरिंग कंट्रीज देख लो आप कौन कौन से, अफगानिस्तान में कौन से हैं? Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Iran and India नहीं पाकिस्तान। ठीक है, तो ये कंट्रीज के बॉर्डरिंग कंट्री, क्योंकि थोड़े दिन पहले ही upsc ने 2023 में यूक्रेन के बॉर्डरिंग कंट्री पूछे थे। नेक्स्ट बात करते हैं P-notes। अब सोचो इतना छोटा कंसेप्ट क्यों हो गया, upsc ने सिंपल पूछ रहे थे P-notes क्या है। P-notes होते हैं पार्टिसिपेटरी नोट्स। ये भी 2019 या 20 का क्वेश्चन है। ये ऑफशोर डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट है जो कि जितने इंडिया में रजिस्टर्ड होते हैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर जो बाहर से इन्वेस्ट करते हैं, वो बाहर वाले जो इन्वेस्टर हैं जो इंडिया के इन्वेस्टमेंट या स्टॉक मार्केट का पार्ट बनना चाहते हैं लेकिन अपने आप को रजिस्टर नहीं करना चाहते, उनको एफपीआई के द्वारा P-notes इशू किए जाते हैं। P-notes क्या है? ये इंडियन स्टॉक को ही अपने अंडरलाइंग एसेट मानते हैं। और फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर कौन है? ये नॉन रेजिडेंट हैं जो कि इंडियन की सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करते हैं, जैसे शेयर में, गवर्नमेंट बॉन्ड्स में, कॉर्पोरेट बॉन्ड्स में। जो पी नोट होल्डर हैं उनके ऊपर ऑल्दो क्योंकि कम रजिस्ट्रेशन रिक्वायरमेंट, इनको रजिस्टर करने की जरूरत नहीं है, एफपीआई के थ्रू अपने आप को खरीद लेते हैं, बट उनको फिर भी एक ड्यू डिलीजेंस प्रोसेस में जाना पड़ता है अंडर द सेबी, जो security and exchange board of India है ना, उसकी डिलीजेंस के अंडर में होना चाहिए। तो ये था हमारा आज का 5 मिनट। लाइक करें, शेयर करें, subscribe. Thank you, thank you for watching.